नाम अलेकुम और रहमतुल्लाय परकातू वालिभू सलाव होता है इसे कि यह सुन्नत नमाजों को जगा बदल कर पढ़ना किसा है सिक कुछ लोग बोलते कि वही सुन्नत नमाज जो अपने जगा बदल के पढ़ते तो प्रयामत के दिन वह गवाई देगी वह जगा ऐसा कि एक नमाज को दूसरी नमाज से न मिलाया जाए लेकिन बाद रहायतों में इसकी वजाह ता गई है कि यह मसला जो है फर्ज नमाज में पेशा आया था बलकी जुमा के नमाज में पेशा आया था कि जब आप फर्ज नमाज पढ़ें अब आप नफली नमाज पढ़ना चाहते हैं तो आप जो है फर्ज और नफली नमाज के दरमियान गेप करेंगे दोनों को एक साथ में नहीं मिलाएंगे गेप करेंगे हदीस के अंदर ही अलफाज आगए हैं कि या तो आप गुफटगू करके गेप करेंगे ततकल्म और तखरुज ये दो तरह के अलफाज हैं हदीस के अंदर कि आप ने जब फर्ज नमाज से सलाम फेरा अब फारण आप नफिल नमाज उसी जगे पर ना शुरू करें या तो आप गुफटगू कर ले कोई कलाम कलाम से मुराद नमाज से बाहर की कोई चीज़ अब वो कलाम गुफटगू किसी आदमी के साथ भी हो सकती है और वो जिक्रो अज़कार की शकल में भी वो कलाम हो सकता है आप बैट करके थोड़ी देश जिक्रो अज़कार किये तो ये जो जिक्रो अज़कार है नमाज से बाहर की चीज़ है तो आप ने गोया की कलाम कर लिया अब फासला हो गया अब उसी जगे पर नमाज पढ़ सकते हैं दूसरा तरीका ये है कि उस जगे से आप मुन्तकिल हो जाएं ततकल्म और तकरुच आप वहां से उठकर के दूसरी जगे जगे बदल करके फिर नफिल नमाज पढ़ें तो ये असलन फर्ज और नफिल नमाज के दर्मियान गेप करने के सिल्चले में ये हदिसे वारिद हुई है इनका कई एक फाइदा है एक फाइदा तो ये है कि नफिल और फर्ज के दर्मियान तमीज किया जा सके ऐसा ना हो कि उन दोनों के दर्मियान तमीज मिच जाए इसले में आपने चाहे सुना हो कि जब आईद से एक दिन पहले रोजा ना रखो नफली रोजा यूँ ऐसे का गए ऐसा इसलिए कि नफिल और फर्ज में तमीज बरकरार रहे ऐसा ना हो कि नफिल और फर्ज को मिला दिया जाए और बहुत सारे अबवाब में इसके मसायल इसक और नफिल को एक बना लिया जाए दूसरी हिकमत इसकी ये है कि हम जहां पर नमाज पढ़ते हैं वो जगे हमारे लिए कियामत के दिन गवाही देगी सूरे जिल्जाल आप पढ़िए सूरे जिल्जाल की वो आयत पढ़िए शेष यूमाइदिन तुहद्द्द्द्द्द् बे अन्ना रब्बकावालहा तो ये जमीन ये चीज़ें ये हमारे लिए गवाही देंगी अगर हमने यहां पर गलत काम किया है तो ये गवाही दी जाएगी अगर हमने कोई नेक काम किया है तो वो जगे गवाही देगी कि इसने यहां नमाज पढ़ा था इसने यहां कुरा या जदा जगहें देंगी तो एक हिकमत और एक मकसद ये भी है अब अगर यह जो दूसरी हिकमत है इसके पेशे नजर कोई आदमी नफिल और दूसरी नफिल के दर्मियान भी गेप कर रहा है तो कोई हरज नहीं है उसको वो कर सकता है और यह फाइदा उसको मिलेगा लेकिन नफिल और फर्ज के दर्मयान गेप करने की जो हिक्मत है वो हिक्मत नफिल और नफिल के दर्मयान गेप करने में नहीं है तो लहाज़ा हदीश के अंदर जो असल हुक्म आया है वो फर्ज और नफिल के दर्मयान गेप करने का है लेकिन अगर आप नफिल और दूसरी नफिल के दर्मियान गेप करते हैं तो ये भी अच्छी बात है क्योंकि इससे आपके सजदे आपकी नमाजें ज्यादा जगहों पर होंगी और वो ज्यादा जगहें आपके लिए गवाही देंगी